हेलो दोस्तों, आज हम mains का टारगेट नंबर फाइव ले रहे हैं और आशा करते हैं कि पीछे के चारों जो टारगेट हैं वो आपने कंप्लीट किए होंगे। अब आज का जो हमारा टॉपिक है वो है विद्युत सेल एवं परिपथ। विद्युत सेल एवं परिपथ से किस प्रकार के क्वेश्चन बन सकते हैं, इसको हमें यहाँ पर आज कंप्लीट करना है। फ्यूज तार 2015 में पूछा गया था थ्री मार्कर, और विद्युत धारा 2016 में पूछा गया था। इसके अलावा अभी तक इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं, तो अभी भी यहाँ पर पॉसिबिलिटी बन रही है कि जो थ्री मार्कर हैं इस टॉपिक के जितने भी थ्री मार्कर हैं वो हमें कंप्लीट करना है, क्योंकि कोई भी प्रश्न आ सकता है। फाइव मार्क इलेवन मार्क अभी तक इससे नहीं पूछा गया है, फिर भी हमें फाइव मार्क इलेवन मार्क के क्वेश्चनों पर भी यहाँ पर कमांड रखना है, उनको भी तैयार करके रखना है। इतनी चीज़ें आप कर लोगे तो काफ़ी आपका सिलेबस यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। लास्ट में I M P I M P चीज़ें पढ़ने से अच्छा है कि आज हम डिटेल में अच्छे से पढ़ लें, एक एक चीज़ों को समझ लें, क्योंकि ये चीज़ें आप अभी पढ़ोगे तो आपको आगे तक याद रहेगी। प्रश्न हमने देख लिए हैं, अब देखते हैं टॉपिक। यहाँ सबसे पहले आपको क्या करना है, विद्युत विद्युत की एक डेफिनेशन और एक एग्जाम्पल तैयार करना है, और कुछ यहाँ पर सिद्धांत है जैसे ओम का नियम तैयार कर लेना है, कूलाम का नियम और आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत है। इन तीनों में से कुछ भी पूछा जा सकता है, अभी तक इन तीनों में से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, तो ये आपको तैयार करना है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा आईएमपी चीज़ें हैं। उसके बाद में देखते हैं कि विद्युत बल रेखाएं एवं उसके गुण। गुण में भी आप चार से पाँच पॉइंट या फिर बुलेट पॉइंट आप लिख सकते हो या फिर कुछ शब्द लिख सकते हो, और इसमें भी यही करना है। देखिए जितनी भी चीज़ें आती हैं उनमें आपको एग्जाम्पल तो तैयार करना ही है। विद्युत धारा क्या है, इसके प्रकार क्या हैं, इसके प्रभाव क्या हैं, तो ये आपको तैयार करना है। ये आपसे फाइव मार्क में पूछे जा सकते हैं। इन दोनों क्वेश्चनों को आप अच्छे से तैयार कर लिए, फाइव मार्क में बिल्कुल पूछे जा सकते हैं ये, क्योंकि अभी तक इससे फाइव मार्क का आया नहीं है, तो हम इस प्रकार का आकलन तो नहीं लगा सकते कि इससे अब फाइव मार्क का कभी नहीं आएगा, आ भी सकता है। पर इस टॉपिक के थ्री मार्कर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो आपको तैयार कर लेना है। उसके कुछ पिक भी हमने यहाँ पर लगा के रखे हैं, तो वहीं से आप अभी नोट कर सकते हो। और एक चीज़ आपको और बता दें, जितनी भी आप डेफिनेशन दोगे, डेफिनेशन तो बिना एग्जाम्पल के इनकम्प्लीट मानी जाती है। आप ये यहाँ पर ध्यान रखोगे हमेशा। तो आप चाहे पेपर नंबर फाइव हो, फोर हो, और चाहे ये पेपर हो पेपर नंबर थ्री, तो कहीं भी आप किसी भी चीज़ की आप डेफिनेशन दो, यानी कि उसकी परिभाषा, तो बिना उदाहरण के उसे ना छोड़े। तो कोई भी जो परिभाषा होती है वो बिना उदाहरण के इनकम्प्लीट मानी जाती है। ये हमारा हो गया है विद्युत धारा में केवल आप इतना ही कर ले विद्युत वाले में। उसके बाद में यहाँ पर दिया है सेल और परिपथ, तो तीन भागों में ये टॉपिक बटा है। एक तो विद्युत हो गया, एक आपका सेल हो गया, और एक आपका क्या हो गया, परिपथ हो गया। अब सेल में क्या करना है, सेल आपके यहाँ पर दो प्रकार के होते हैं। एक तो ये दो प्रकार के होते हैं, फिर उसमें भी दो प्रकार के होते हैं, इलेक्ट्रोकेमिकल सेल और ये इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। ठीक है, ये आपके हो गए हैं। और इसमें आपको क्या करना है, सिर्फ डेफिनेशन वगैरह तैयार कर लेना है, और यहाँ पे ये इसमें भी केवल डेफिनेशन तैयार कर लेना है। फिर उसके भी यहाँ पर दो है, सेकेंडरी और प्राइमरी, प्राइमरी और सेकेंडरी।
और ये आपने सुने ही होंगे, डेनियल सेल, शुष्क सेल, मरकरी सेल, वोल्टाइक सेल, इनको सबको तैयार करना है। अब इनमें आपको एक चीज़ ये करना है, सभी का सभी का आप जो डायग्राम है वो ज़रूर बना कर रखें, ठीक है। सभी में डेनियल सेल का किस प्रकार से बनता है, शुष्क सेल का किस प्रकार से बनता है, मरकरी, वोल्टाइक। तो जब भी आपका अगर फाइव मार्क में क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपका इतना आपका आधा पेज रहता है इतना, तो इस प्रकार से आप यहाँ पर यहाँ पर ऐसा इसका क्या है चित्र बना सकते हो डेनियल सेल का। और इसके बारे में कुछ कुछ जो लाइन है वो इस प्रकार से लिख सकते हो। यहाँ आपका इंट्रो आ जाएगा इस प्रकार से, और इस प्रकार से आपका यहाँ पर कंक्लूजन आ जाएगा, और जो भी इसमें आपने लिखा है और कुछ चीज़ें इस प्रकार से दर्शा सकते हो, तो बहुत अच्छा आपका आंसर लगेगा। फिर सेकेंडरी सेल में आपको क्या करना है, सीसा संचायक बैटरी और निकल कैडमियम बैटरी, इन दोनों को तैयार कर लेना है। विद्युत परिपथ में आते हैं तो विद्युत परिपथ एक तो बंद परिपथ, खुला परिपथ, लघु परिपथ और क्षरण सर्किट, तो ये सभी को आपको तैयार करना है अच्छे से। और इतने आपने जैसे कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, इन चारों टारगेट को पूरा किया होगा तो आप समझ ही गए होंगे कि करना इसमें क्या है और कैसे हमें notes बनाना है। यदि फिर भी अगर किसी को प्रॉब्लम आती है तो एक अलग से फिर और वीडियो बना देंगे, उसमें और अच्छे से समझा देंगे कि notes किस प्रकार से बनाएं। और काफ़ी चीज़ें तो आप समझ ही गए होंगे। अब यहाँ आरेख की बात करते हैं। आरेख का इसी प्रकार से वही है जो चित्र वगैरह हैं, तो उसमें कौन-कौन सी चीज़ें कहाँ-कहाँ लगती है, जो हम ये सर्किट बनाते हैं ये वाला, तो इसमें कौन सी चीज़ें कहाँ फिट करते हैं, ये इस प्रकार से कुछ पूछा जा सकता है। इलेवन मार्क के लिए बहुत ज़्यादा आईएमपी ये प्रश्न हो जाता है आरेख वाला, कि विद्युत परिपथ का आरेख को सविस्तार समझाइए, इस प्रकार से कुछ पूछा जा सकता है। तो उसमें कुछ हम चीज़ें यहाँ पर यूज़ करते हैं, जैसे कि विद्युत, विद्युत धारा का स्रोत क्या है, और जो विद्युत का जो स्विच है वो कहाँ लगता है, आमीटर वोल्टमीटर कहाँ लगता है, धारा नियंत्रक प्रतिरोध, जो प्रतिरोध जो क्या करता है धारा को नियंत्रित करता है, और प्रतिरोध बॉक्स कहाँ पर होता है। तो ये और जो कुंजी पटल होती है तो वो सब हम परिपथ में कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं। जो हमारा जो घर का लाइट का जो सर्किट बोर्ड होता है तो उसमें कौन सी चीज़ किधर क्या लगाते हैं हम, तो इस प्रकार से कुछ ऐसा इलेवन मार्क में पूछा जा सकता है इस प्रकार का क्वेश्चन। और आप सोचोगे कि इतने कम यहाँ पर क्वेश्चन क्यों आ रहे हैं, फ्यूज तार और ये विद्युत धारा अपने मतलब इतने सात सालों में क्या बस दो ही प्रश्न पूछें। तो आपको हम बता दें कि सबसे पहले क्या ट्रेंड रहता था 2019 के पहले, क्या ट्रेंड रहता था यहाँ पर 2019 तक, कि जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी दिया है, तीनों दिया है, तो तीनों में सबसे ज़्यादा जो फोकस कहाँ करते थे सब बायोलॉजी पे, बायोलॉजी से ही ज़्यादा क्वेश्चन आते थे। और ये फिजिक्स केमिस्ट्री से एक दो एक दो क्वेश्चन यहाँ पर आ जाते थे, इसलिए आपको यहाँ पर प्रश्नों की जो संख्या बहुत कम देखने को मिल रही है। और जब हम बायोलॉजी स्टार्ट करेंगे तो आप देखोगे भर भर के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। पर अभी, अभी इस प्रकार का यहाँ पर अब सिस्टम नहीं है। अब आपके पास में प्रत्येक सब्जेक्ट की एक अलग यूनिट बना दी गई है और हर यूनिट से यहाँ पर क्वेश्चन आएंगे, हर यूनिट से थ्री मार्कर आएगा, फाइव मार्कर आएगा, इलेवन मार्कर आएगा। तो अब यहाँ पर आप ये नहीं कर सकते कि किसी एक यूनिट को हम कम यानी कि छोड़ दें और किसी को अच्छे से कर लें। तो पहले क्या होता था, पहले 2019 तक यही ट्रेंड था, सब बायोलॉजी को अच्छे से कर लेते थे और इनको देखते ही नहीं थे, और इनका कुछ हल्का फुल्का पढ़ के चल जाते थे तो भी उनका वहाँ पर क्वेश्चन आ ही जाता था। इस प्रकार से इन टॉपिक से आपको यहाँ पर कम क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट बात कर लेते हैं। देखिए जैसे अभी हमने आपको बताया थ्री मार्कर, यदि आपको थ्री मार्कर कहीं से नहीं मिल रहे हैं तो देखिए आप क्या कर सकते हो, जैसे फिजिक्स आप कहाँ से भी पढ़ सकते हो, जो आपकी एन सी ई आर टी है, ठीक है, एन सी ई आर टी है, वहाँ से आप पढ़ सकते हो। उसमें आप ये ये टॉपिक देख लीजिए, ये सब चीज़ें क्या है वहीं की वहीं की हैं ये। वहाँ पर भी ऐसे छोटे छोटे यहाँ पर जो इस प्रकार के आपको शब्द दिखाई दे उनके थ्री मार्कर तैयार कर लिए, या फिर आपके पास में कोई भी बुक हो, अगर आपके पास में ये बुक नहीं है तो देखिए जैसे निर्माण आई एस बुक इसलिए लेना चाहिए क्योंकि इसमें क्या है, जैसे कोई भी जो टॉपिक है वो विस्तार से दिया है, हमें कहीं ढूंढना ना पड़े, सारी चीज़ें एक ही जगह यहाँ पर समेट के दे दी गई है। आप जैसे शॉर्ट शॉर्ट पढ़ोगे, ठीक है, जैसे कोचिंग के notes शॉर्ट शॉर्ट आप यहाँ पर पढ़ोगे तो उससे दिक्कत नहीं है, पर उसमें यह है कि हो सकता है कि कोई सा क्वेश्चन उसमें से ना आए, उसमें से ना आए तो आप क्या है थोड़ा सा हो सकता है कि जो कट ऑफ है mains का वो क्लियर ना कर पाओ। और इसमें ऐसा है कि पूरा विस्तार से दिया है। अब हमें आना चाहिए कि हमारी काम की चीज़ें कौन सी है, काम की चीज़ें नहीं है। जब आप पुराने पेपर देख लोगे, सिलेबस देख लोगे, आपको ऑटोमेटिक सब समझ में आने लगेगा। तो देखिए जैसे कि कुछ लोग बोलते हैं कि जो निर्माण आई की बुक है उसमें भर भर के कंटेंट दिया, भर भर के तो व्यक्ति पागल हो जाएगा इतना पढ़ पढ़ के। तो इतना नहीं है, हमें काम की चीज़ें हमारी निकाल लेना है, ये तो इतना तो हमें आना चाहिए। तो इस प्रकार से कर सकते हो। और जैसे ये नहीं, और भी किसी राइटर की अच्छी बुक है वो भी आप ले सकते हो जिसमें अच्छा कंटेंट दिया हो, क्योंकि हमें पीएससी की तैयारी कर रहे हैं, कोई वन डे एग्जाम की थोड़ी ना तैयारी कर रहे हैं, तो हम केवल आईएमपी आईएमपी पढ़ लेंगे। पहले तो विस्तार से पूरा अच्छे से पढ़ना पड़ेगा ना, टॉपिक की समझ बनानी पड़ेगी, उसके बाद में तो हम वहाँ पर आईएमपी में जाएंगे। पहले ही आईएमपी में चल जाएंगे तो फिर वो प्रतिरोध पूछ लेगा तो क्वेश्चन नहीं बनेगा। इसलिए तो ये सारी चीज़ों को पहले क्या है एक बार अच्छे से समझ लेते हैं, पढ़ लेते हैं, एक बार तो आपको अच्छे से पढ़ना ही पड़ेगा। तो दोस्तों आप ये क्या कर सकते हो, जो थ्री मार्कर है इन्हें आप नोट कर सकते हो, ये जैसे कि विद्युत प्रतिरोध, विद्युत धारा और विद्युत चालकता। तो वीडियो को आप पॉज करके यहाँ पर ये कर सकते हो इन्हें नोट, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा इनको बताने में, ठीक है। वीडियो को आप नोट, ये जो थ्री मार्कर है इन्हें आप नोट कर सकते हो यदि आपको नहीं मिल रहे हैं। और आप ये भी कर सकते हो, जैसे अगर आपको यहाँ पर जैसे स्पीड, हमारी स्पीड अगर स्लो लग रही हो तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, यहाँ पर आपको कुछ ये थ्री डॉट यहाँ पर दिखाई देंगे, तो वहाँ जाके आप क्या कर सकते हो, स्पीड बढ़ा सकते हो। ये इस प्रकार से आप कर सकते हो नोट इन्हें। ये काफ़ी ज़्यादा आईएमपी लग रहे हैं हमें, ये इनमें से आ सकता है कुछ भी क्वेश्चन, तो इनको आपको तैयार कर लेना चाहिए। शंट, आमीटर, ट्रांसफार्मर, विद्युत मोटर, आमीटर, वोल्टमीटर में अंतर, विद्युत सेल, नेबुले, ये तो पूछा गया था दो हज़ार पंद्रह में, नेबुले, ये आपको कर लेना है। और ये कर सकते हो आप, तो इनको आप वीडियो को पॉज करके ये इनको नोट कर लीजिए।
थ्री मार्कर इसमें काफ़ी अच्छे दिए हैं और जो इस बुक की खासियत हमें ये लगती है कि इसमें कंटेंट भी दिया है, फिर लास्ट में थ्री मार्कर दिए हैं और क्वेश्चन भी दिए हैं, पिछले वर्षों में पूछे वाले क्वेश्चन भी दिए हैं। ठीक है, जिसे भी जो भी notes लेना हो, जो भी बुक लेना हो वो ले सकते हैं, किसी पे कोई पाबंदी नहीं है। और आपके पास में हम तो यही कहना चाहेंगे, यदि आपके पास में इन टॉपिक के अगर notes या बुक हैं तो फिर आप ये बुक ना लीजिए। ये इस प्रकार के लास्ट में क्या है, यहाँ पर क्वेश्चन दिए होते हैं। तो ये आपका हो गया है। और देखिए ये आपको हम बता रहे थे अभी, जैसे हमने क्या देखा अभी आ, सेल, तो सेल देखा, बस इतना सा आप चार्ट याद कर लीजिए, केवल इतना सा आप चार्ट याद कर लोगे, ये ये चार्ट, इससे आपका पूरा यहाँ पर क्वेश्चन बन जाएगा, चाहे वो फाइव मार्कर का हो या कि, किसी भी प्रकार का हो। अब इसमें क्या करना है, जैसे कि डेनियल सेल में एक हमें क्या करना है, वहाँ पे जो एक डायग्राम है वो वहाँ पर शो कर देना है और यही सब चीज़ें लिखना है। उपयोग में आने वाले कौन कौन से विलयन है, एनोड पे क्या होता है, कैथोड पे क्या होता है और इसका उपयोग कहाँ किया जाता है प्रयोगशाला में। और भी आप बता सकते हो कि इसका उपयोग कहाँ कहाँ किया जा सकता है। इसी प्रकार शुष्क सेल और सीसा संचायक बैटरी, ये हो गया। विद्युत परिपथ है, इस प्रकार का ये जो डायग्राम है, ये डायग्राम बना बना के रख लीजिए, बस इतने से ध्यान आपको आ जाएगा और इनमें कुछ कुछ चीज़ें आप लिख लीजिए। कम चीज़ों को ज़्यादा करने का आप यहाँ पर प्रयास कीजिए। और ये आपका कौन सा सेल हो गया, ये आपका हो गया है डेनियल सेल। ठीक है, डेनियल सेल में आप इस प्रकार का केवल एक डायग्राम बना के रख लीजिए, इससे आप पूरा आंसर यहाँ पर कर दोगे कि इसमें क्या है, इसके लाभ क्या हैं, वो क्या है। देखिए आप ये कर सकते हो, जैसे यहाँ डेनियल सेल का क्या है, चलो ठीक है, यहाँ पे डेनियल सेल का ये दिया है। अब आपको जैसे शॉर्ट में और बताते हैं कि कैसे आप देखिए यहाँ पर इतनी चीज़ें आपको बता रहे हैं, आप ये इस प्रकार का आप कीजिए प्रयास, आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। आपने इस प्रकार का डायग्राम बनाया डेनियल सेल का, सभी सेल का इस प्रकार से बना लेना है। इसका जो इंट्रो है, इंट्रो तो इधर यहाँ पर साइड में इंट्रो लिख दिए। इसका कुछ जो लाभ है, ये यहाँ पे लाभ लाभ यहाँ लिख दीजिए। और भी कुछ यहाँ पर कुछ भी चीज़ें हैं तो इस प्रकार से लिख दीजिए। ये आपका डेनियल सेल कंप्लीट। इस प्रकार से डेनियल सेल, सीसा संचायक बैटरी, जो भी चीज़ें हैं वो आप यहाँ पर इस प्रकार से कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, क्या करना है, डेली का सुबह से टारगेट लेना है और दिन भर उस टारगेट को अचीव करने में लगा देना है। और आप क्या कीजिए, हिंदी के जो आपकी जो शब्दावली है उसे भी आप डेली पढ़ते रहिए। और ये टॉपिक जो आज आप टॉपिक ले लें कि ये हमें करना है तो किसी भी हाल में, किसी भी स्थिति में उसे कंप्लीट कर ही लेना है। और नहीं हो तो ऐसी भी कोई बात नहीं है, अगले दिन कर सकते हैं। बाकी हो सके तो उसी दिन कंप्लीट कर लिए क्योंकि समय कम है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट टारगेट के साथ मिलते हैं, टारगेट नंबर छः। आज आप अच्छे से ये विद्युत धारा कीजिए और पुराना आपका कुछ रह गया है तो वो भी आप कंप्लीट कर सकते हो। और भी कुछ आपको प्रॉब्लम आए तो आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में बता सकते हो।